प्रिये मित्रों आप सभी का उमायरा एस्ट्रोलोजी में स्वागत है हम रोज एक नए विशेबे आपको जनकारी देते हैं यदि आप हमसे जुलना चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल उमायरा एस्ट्रोलोजी को सब्सक्राइब कर ले जिससे आप रोजाना एक नए विशेबे जनकारी पास सकेंगे गज लक्ष्मी का पूजन राज योग पाने के लिए किया जाता है गज लक्ष्मी के पूजन से जीवन में मान समान मिलता है गज को वर्षा करने वाले मेगो और उर्वर्ता का भी प्रतीक माना जाता है गज की सवारी करने के कारण यह उर्वर्ता और सम्रिद्धी की देवी भी है गजलक्ष्मी देवी को राजलक्ष्मी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इनी की कृपा से राजाओं को धन, वैभव और समृद्धिक आशिरवाद प्राफ्थ होता है गजलक्षमी का स्वरूप चार बुजाधारी माना जाता है हिंदु धर्मशास्त्रों के अनुसार गज यानी हाथी पर आठ कमल की पत्तियों के समान आकार वाले सिन्हासन पर विराजित होती हैं गजलक्षमी इनके दोनों और भी हाथी खड़े होते हैं चार हाथों में कमल का फूल, अमरित कलश, बेल और शंक होते हैं इनकी उपासना संपत्ति और संतान देने वाली मानी गई है शुक्रवार के दिन पूजा स्थल पर हल्दी से कमल बना कर उस पर माता लक्षमी की मूर्ती स्थापित करें और मूर्ती के सामने श्री यंत्र और फल फूल रखें ऐसा करने से आपकी आए में वृद्धी होगी तो प्रिये मित्रो अगर आपको जनकारी अच्छी लगी हो तो क्रिपया लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग